हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. यहाँ पर हम लोग देखेंगे सुपर टेट 2020 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन। काफ़ी इंपॉर्टेंट और हार्ड लेवल के क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा और अपना पार्टिसिपेशन ज़रूर कीजिएगा। पार्टिसिपेट आप लोग ज़रूर कीजिएगा और फास्ट रिप्लाई के तौर पे आप लोग कमेंट सेक्शन में रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि मुझे पता चल सके आप लोग चीटिंग ना कर पाएँ। तो ठीक है, चीटिंग आप लोग बहुत करते हैं, जल्दी जल्दी से रिप्लाई करते रहिएगा और क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते रहिएगा। और जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को फटाफट से लाइक और दोस्तों में शेयर ज़रूर करेंगे। और करंट अफेयर्स के वीडियोस के लिए 2019 से हम करंट अफेयर्स के क्वेश्चन को कवर करेंगे सुपर टेट के लिए। तो आप लोग one day exam target GS को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। One day exam target GS channel, उसकी लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ पे जा करके लिंक पे क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और आप सभी लोग अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को।
किसे माना जाता है? भारत में कार्यकारी प्रमुख किसे माना जाता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल। ऑप्शन हमारे यहाँ पे कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पे प्रधानमंत्री। भारत में कार्यकारी प्रमुख प्रधानमंत्री को माना जाता है। अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार, अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन और सलाह हेतु एक मंत्रिपरिषद होती है, जिसका प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। क्लियर है? और अनुच्छेद 75 के अनुसार, अनुच्छेद 75 के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। फ्रेंड्स, आप सभी को जितने भी एक्स्ट्रा पॉइंट हम बताते चलेंगे ना, वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके एक के साथ कई क्वेश्चन तैयार होंगे। और राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान होता है, राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान होता है और राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है, ठीक है। और राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल होता है। ध्यान दीजिएगा, राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख राज्यपाल होता है और राष्ट्रपति क्या होता है? देश का संवैधानिक प्रधान होता है। राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है। और यहाँ पे भारत में कार्यकारी प्रमुख को क्या कहा जाता है? प्रधानमंत्री, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे। फ्रेंड्स, आप सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करते रहिएगा। नेक्स्ट है, कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? ऑप्शन आप सभी के सामने है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे कौन सा सही होता है? वेरी गुड ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है बी, नरसिंह देव प्रथम ने। कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण नरसिंह देव प्रथम ने तेरहवीं शताब्दी में, तेरहवीं शताब्दी में पूरी उड़ीसा में कराया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है? कौन सा एक किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही होता है सी, चार मीनार। चार मीनार का निर्माण किसने कराया था? कुली कुतुब शाह ने किया था, जो हैदराबाद के तेलंगाना में स्थित है।
और यहाँ पे देखिए ताजमहल, ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज महल की याद में उसके कब्र के ऊपर करवाया था। इसका निर्माण करने वाला मुख्य स्थापत्य कलाकार कौन था? उस्ताद अहमद लाहौरी। उस्ताद अहमद लाहौरी क्वेश्चन पूछा गया है। फिर यहाँ पे देखिए इतमादुद्दौला का मकबरा नूरजहां बेगम ने बनवाया, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे बीवी का मकबरा, इसके बारे में भी जान लेते हैं। बीबी का मकबरा किसने बनवाया? औरंगजेब ने बनवाया। कहाँ पे? औरंगाबाद में, महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? फ्रेंड्स आप सभी लोग आराम से ध्यान से क्वेश्चन को देखते चलिएगा, साथ साथ में वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा। और यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट जितने भी हम आपको बता रहे हैं आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है बी, सम्राट अशोक बिंदुसार के उत्तराधिकारी थे, ठीक है। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था, जिसका उत्तराधिकारी बिंदुसार हुआ। ध्यान दीजिएगा, क्लियर है। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, चाणक्य, जिसका नाम कौटिल्य विष्णुगुप्त भी है। और एक क्वेश्चन चंद्रगुप्त से रिलेटेड, चंद्रगुप्त के दरबार में मेगस्थनीज रहता था, जो सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। और मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तिका कौन सी है? इंडिका है। और मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ था, ठीक है। और यहाँ पे बिंदुसार को अमित्रघात के नाम से भी जाना जाता है, अमित्र घात के नाम से भी जाना जाता है। ये सारे क्वेश्चन सभी पूछे गए हैं, तो आप यहाँ पे सब कुछ तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है? एक कोशिकीय जीव का उदाहरण कौन सा है? Protozoa, protozoa, arthropods, echinoderms, annelids. Option हमारा यहाँ पे कौन सा सही होता है? ए सही होता है, प्रोटोजोआ। एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है प्रोटोजोआ, ठीक है। एक कोशिकीय जीव है, इनके जीवद्रव्य में एक या बहुत सारे केंद्रक पाए जाते हैं। जीवद्रव्य इस तरीके से केंद्रक के बीच में यहाँ जो जीवद्रव्य है वहां पे एक या बहुत सारे केंद्रक पाए जाते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पे, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया? Most important question, most important question है, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया? विकल्प आप सभी के सामने है, विकल्प आप सभी के सामने, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इसका आंसर हो जाता है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन का आविष्कार किया, ठीक है। पेनिसिलिन ये जो प्रतिजैविक है वो किससे मिलती है? पेनिसिलिन जो एंटीबायोटिक है वो मिलती है एक कवक से, कवक फंजाई।
पौधे की एक कैटेगरी है। इस कवक का क्या नाम है? Penicillium notatum. Penicillium Penicillium notatum ये नाम है कवक का, इसी से पेनिसिलिन दवा बनाई जाती है। ठीक है, और पेनिसिलिन की खोज कब हुई थी? 1928 में हुई थी। ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया? वेरी गुड, तो यहाँ पे हमारा विकल्प कौन सा सही होता है? विकल्प सही होता है 1951 में। भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन 1951 में किया गया और इस संशोधन द्वारा संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। कौन सी अनुसूची? नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और इस संशोधन के माध्यम से स्वतंत्रता, समानता एवं संपत्ति से संबंधित मौलिक अधिकारों को लागू किए जाने संबंधी कुछ कठिनाइयों को दूर करने का प्रयास किया गया था। और एक चीज आप सभी को बता देते, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को, भारतीय संविधान को कब पूर्ण रूप से लागू किया गया? तो 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान को पूर्ण रूप से लागू किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, कुचिपुड़ी नृत्य शैली का प्रारंभ भारत के किस भाग से हुआ है? कुचिपुड़ी नृत्य शैली का प्रारंभ भारत के किस भाग से हुआ है? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है, वेरी गुड, आंध्र प्रदेश। कुचिपुड़ी नृत्य शैली का प्रारंभ भारत के आंध्र प्रदेश राज्य में हुआ। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है और इनके कलाकारों के बारे में भी पूछा जाता है। यामिनी कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी नारायण शास्त्री, स्वप्न सुंदरी कुचिपुड़ी नृत्य के मुख्य कलाकार हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, लावणी, तमाशा और मौनी महाराष्ट्र के लोक नृत्य हैं और भारतनाट्यम शास्त्रीय लोक नृत्य किससे संबंधित है? तमिलनाडु से संबंधित है। क्लियर हो गया। और यहाँ पे देखिए, संयुक्त पाणिग्रही का संबंध ओडिसी लोक नृत्य नृत्य से होता है। संयुक्त पाणिग्रही ये किससे संबंधित होता है? उड़ीसा से। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, किस नदी को बंगाल का शोक कहते हैं? सरो ऑफ बंगाल। किस नदी को बंगाल का शोक कहते हैं? सरो ऑफ बंगाल के नाम से जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र, हुगली, भागीरथी, दामोदर।
ऑप्शन हमारा सही होता है डी, दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। थर्मोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? थर्मोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन यहाँ पे हमारे कौन सा सही होता है? Galileo Galilei, Copernicus, Isaac Newton, J Kepler. Option यहाँ पे हमारा सही होता है ए, गैलीलियो गैलीली। ठीक है, कॉपरनिकस ने क्या किया था? सौरमंडल की खोज की थी। केपलर ने ग्रहों की गति का नियम खोजा था और न्यूटन ने क्या किया था? दृश्य विकिरण की खोज की थी। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या है? बुलबुल, चेतक, हैग्रीव, बादल। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था? चेतक था। ठीक, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, कर्णम महेश्वरी, यहाँ पे कर्णम मल्लेश्वरी किस खेल से संबंधित है? कर्णम मल्लेश्वरी किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है कर्णम कर्णम मल्लेश्वरी संबंधित है वेट लिफ्टिंग से, भार उठाने से। कर्णम मल्लेश्वरी ओलंपिक में कोई पदक पाने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। इन्हें कांस्य पदक मिला था, कांस्य पदक मिला था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। फ्रेंड्स आप सभी लोग स्कोरिंग करते रहिएगा, आपको कितने मार्क्स मिलते हैं, कितने स्कोर आप लोग कर पाते हैं। ठीक है, हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह कौन सा था? Most important question, most important question, जितने भी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है बी, लूना टेन। चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह लूना टेन है। Luna, L U N A, Luna ten. ठीक है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही हो जाता है बी, लूना टेन। देखिए लूना थ्री के बारे में देख जानिए। लूना थ्री यह पहला अंतरिक्ष यान जिसने चंद्रमा के उस पृष्ठ के चित्र भेजे जो पृथ्वी से दिखाई नहीं पड़ते हैं। लूना नाइन, लूना नाइन की बात करते हैं। लूना नाइन चंद्रमा तल पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान है। और अपोलो ग्यारह, अपोलो ग्यारह से नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला मानव बना। और मार्स टू मंगल ग्रह पर पहली बार उतरने वाला अंतरिक्ष यान था। ठीक है, और स्पुतनिक सेकंड, स्पुतनिक सेकंड अंतरिक्ष में जीवित कुत्ते लाइका को ले जाने वाला पहला उपग्रह था। तो इतना मैंने बताया कुछ अलग-अलग जानकारी दी, वो सभी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, किस बॉक्सर को द रियल डील उपनाम से जाना जाता है? द रियल डील उपनाम से जाना जाता है किस बॉक्सर को? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है सी, इवांडर होलीफील्ड को। इवांडर होल, यहाँ पे इवांडर होलीफील्ड को द रियल डील उपनाम से जाना जाता है। ठीक है, अब देखिए माइकल फेल्प्स को भी फ्लाइंग फिश उपनाम से जाना जाता है। इयान थोर्पे को, इयान थोर्पे को तारपीडो के उपनाम से जाना जाता है। पहले को ब्लैक पर्ल के उपनाम से जाना जाता है। आंद्रे अगासी को डेनिस द मिनोस के उपनाम से जाना जाता है। तो ये सारे उपनाम हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, कौन सी दो टीमों ने पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट क्रिकेट मैच खेला? कौन सी दो टीमों ने? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है ए, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया ने। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया ने पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेला था। और क्रिकेट खेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? इंग्लैंड को माना जाता है। ठीक है, क्रिकेट का पहला टेस्ट मैच 1877 में इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया के बीच मेलबर्न में आयोजित किया गया था। कहाँ पे? पहली बार कहाँ पे? मेलबर्न में आयोजित किया गया था। और क्रिकेट का पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट क्रिकेट मैच इंग्लैंड एवं ऑस्ट्रेलिया के बीच मेलबर्न में आयोजित किया गया था। दोनों चीजें ध्यान से देख लीजिए आप। ठीक है, क्रिकेट की सबसे मुख्य संस्था, सर्वोच्च संस्था कौन सी है? आईसीसी है। आईसीसी है। और आईसीसी का मुख्यालय कहाँ पे है? दुबई में स्थित है। और भारत में क्रिकेट की देखरेख कौन करता है? बीसीसीआई करता है। ठीक है, अगला चलते हैं क्वेश्चन। पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को क्या कहा जाता है? पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को क्या कहा जाता है? गोबी, चोलिस्तान, सुक्कुर, मीरपुर। ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है बी, चोलिस्तान। पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को चोलिस्तान कहते हैं। ठीक है, यहीं पर ही आकर के लूनी नदी थार रेगिस्तान में ही लुप्त हो जाती है। और यहाँ पे एक चीज पूछा जाता है, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? सहारा है। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? सहारा है, जो उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। और दक्षिण अफ्रीका में कालाहारी मरुस्थल है। ध्यान दीजिएगा, उत्तरी अफ्रीका में सहारा स्थित है जो कि विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, और दक्षिण अफ्रीका में कालाहारी मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, प्राचीन काल के जानवरों, पौधों एवं अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता है? ऑप्शन आप सभी का सामने, आप सभी के सामने है, विकल्प आप लोग चूज करिए और जल्दी से रिप्लाई करिए। ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है जीवाश्म विज्ञान, पैलियोन्टोलॉजी, जीवाश्म विज्ञान, पैलियोन्टोलॉजी। ठीक है, अब यहाँ पे और देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी किसे कहते हैं? नृविज्ञान। विज्ञान की वह शाखा है जिसमें मानव के विकास, रीति रिवाज, इतिहास, परंपराओं से संबंधित विषयों का अध्ययन किया जाता है।
है। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा कौन सा सही होता है? आप लोगों को हम दो से लेकर चार सेकंड का टाइम देंगे जिससे कि आप लोग ऑप्शन चूज कर पाएँ। तो हमारा ऑप्शन सही होता है ए, सत्यमेव जयते। ऑप्शन हमारा सही होता है सत्यमेव जयते। इनके बारे, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मुंडको उपनिषद से लिया गया है, जिसका अर्थ क्या होता है? क्वेश्चन पूछा गया है कि सत्य की ही विजय होती है। आपके आरआरबी एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया है सत्यमेव जयते का अर्थ क्या है। ठीक है, तो इसका अर्थ होता है सत्य की ही विजय होती है। और ये भारत के राज्य जो राज चिन्ह है उस पर भी अंकित है। और भारत का राज चिन्ह मौर्य सम्राट अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित स्तंभ से लिया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत सरकार द्वारा यह चिन्ह 26 जनवरी 1950 को, कब? 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया। इसके बारे में सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको हमने बता दिए, इससे अलग इससे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सम्राट अशोक किसके पुत्र थे? सम्राट अशोक किसके पुत्र थे? ऑप्शन आपका कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है बी, बिंदुसार। सम्राट अशोक बिंदुसार के पुत्र थे और चंद्रगुप्त मौर्य के पौत्र थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चाणक्य का, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है बी, विष्णुगुप्त। चाणक्य का नाम इनके पिता ने रखा था। क्या नाम था इनके पिता का? ऋषि चाणक्य। तो इन्होंने अपने पुत्र का नाम चाणक्य रखा था और इनका नाम विष्णुगुप्त, कौटिल्य ये भी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त काल के दौरान, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, गुप्त काल के दौरान चीन के किस यात्री ने भारत का भ्रमण किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ऑप्शन हमारे यहाँ पे कौन सा सही होगा? ऑप्शन सही होता है बी, फाह्यान। चीनी यात्री फाह्यान गुप्त वंश के शासक चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमने अभी आपको बताया, ठीक है। और उसने तीन सौ निन्यानवे ईस्वी से लेकर के चार सौ चौदह ईस्वी तक भारत के विभिन्न स्थानों की यात्रा की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पे ए, यूक्लिड को। ज्यामिति शब्द का मूल अर्थ क्या होता है? जमीन नापना। ठीक है, नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विख्यात सांची स्तूप किसने बनवाया था? कौन सा ऑप्शन ऑप्शन होता है सही? ऑप्शन हमारा सही होता है बी, अशोक ने बनवाया था। स्थापत्य कला के दृष्टिकोण से सांची के स्तूप को बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। कहाँ पे स्थित है सांची का स्तूप? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। इंपॉर्टेंट पॉइंट था। और इसका निर्माण किसने कराया? आप सभी को पता चल गया, अशोक ने करवाया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। खजुराहो के स्मारक कहाँ पाए जाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, खजुराहो के स्मारक कहाँ पाए जाते हैं? उत्तर है हमारा सी, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के जिले, किस जिले में? छतरपुर जिले में खजुराहो के स्मारक पाए जाते हैं। जिला भी कभी-कभी पूछा जाता है। और ये किन राजाओं के द्वारा निर्मित किए गए हैं? तो ये चंदेल राजाओं के द्वारा निर्मित किए गए थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन हमारा सही होता है ए, तमिलनाडु में। मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु राज्य के मदुरै शहर में, मदुरै शहर में स्थित है। मदुरै भी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कभी-कभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मीनाक्षी मंदिर देवी पार्वती, जो मीनाक्षी के नाम से जानी जाती हैं, उनको ये समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर स्थित है? एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन हमारा सही होता है डी, अरब सागर में। जो मुंबई गए होंगे एलिफेंटा पे जरूर गए होंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा सही होता है डी, अरब सागर। नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे एलिफेंटा द्वीप पे आप जाएंगे तो गुफा मंदिर मिलते हैं। तो यहाँ के जो प्रसिद्ध गुफा मंदिर है उसका निर्माण किसने कराया था? राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा कराया गया था यहाँ के प्रसिद्ध गुफा मंदिरों का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है ए, मुगल साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है ए, बाबर के द्वारा की गई थी। बाबर भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
हवा महल का निर्माण किसने किया था? हवा महल का निर्माण किसने किया था? तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन सही होता है सी, महाराजा सवाई प्रताप सिंह। हवा महल भारत के राजस्थान राज्य की राजधानी जयपुर में स्थित है। कहाँ पे है? जयपुर में है। और वैसे अगर आप राज्य की बात कहेंगे तो राजस्थान में है। इसका निर्माण कब हुआ था? 1799 में। सत्रह सौ निन्यानवे में किसके द्वारा किया गया था? महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा कराया गया था। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे रिलेटेड बना है कि किस वास्तुकार ने इसकी डिज़ाइन की थी? तो वास्तुकार लाल चंद उस्ता ने, लाल चंद उस्ता ने इसे डिज़ाइन किया था। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, हवा महल का निर्माण लाल एवं गुलाब, गुलाबी रंग के बलुआ पत्थरों से किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, लाल और गुलाबी रंग के बलुआ पत्थरों से किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध, ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है लॉर्ड क्लाइव। ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? लॉर्ड क्लाइव के नेतृत्व में प्लासी का युद्ध लड़ा गया था। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तेईस जून सत्रह सौ एक मिनट, सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। यहाँ पे सात है, सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। इस युद्ध में लॉर्ड क्लाइव के नेतृत्व में अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को पराजित किया। प्लासी वर्तमान नाम क्या है? पलासी का युद्ध मैदान कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल राज्य में नदिया जिले में भागीरथी नदी के किनारे स्थित है। इतनी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बेलूर मठ कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बेलूर मठ कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन हमारा सही होता है ए, पश्चिम बंगाल में। और किस नदी के किनारे? हुगली नदी के पश्चिमी तट पर बेलूर में स्थित है। और ये रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम बताते बताते जा रहे हैं, उससे आपके कई क्वेश्चन तैयार होते जा रहे हैं। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? इजी सा क्वेश्चन लेकिन बार बार पूछा जाता है। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? आप लोग बताइए कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही होता है? आप सभी को पता है इसका आंसर होगा ए, राजा राम मोहन राय ने की थी। राजा राम मोहन राय ने इसकी स्थापना कब की थी? 1828 में की थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट। और हिंदू धर्म का पहला सुधार आंदोलन ब्रह्म समाज ही था। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमने अभी आपको बताया। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं।
Most important question, Rabindranath Tagore को गुरु, गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? सही होता है ए, महात्मा गांधी ने। ठीक है, और गांधी जी द्वारा चंपारण सत्याग्रह का सफल नेतृत्व करने के कारण रविन्द्रनाथ टैगोर ने पहली बार उन्हें महात्मा भी कहा था। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी ने। और महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। और कब कहा था आप सभी को बता दी। तो यहाँ पे देखिए, फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे बुलाया जाता था? फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे बुलाया जाता था? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है बी, खान अब्दुल गफ्फार खां को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। फ्रंटियर गांधी हो गया, जिसे हम हिंदी में कहते हैं सीमांत गांधी, बादशाह खां के नाम से भी बुलाया जाता था, फक्र अफगान, इन तीनों नामों से बुलाया जाता था, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा सीमांत गांधी के नाम से ही प्रसिद्ध हैं। और इन्हें 1987 में, 1987 में भारत रत्न की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Lady with the lamp, lady with the lamp के नाम से किसे जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन हमारा सही होता है बी, फ्लोरेंस नाइटिंगेल। किसे जाना जाता है? ऑप्शन हमारा सही होता है बी, फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ले, the lady with the lamp यानी कि दीपक वाली महिला के नाम से ये प्रसिद्ध है। दया व सेवा के लिए इन्हें the lady with the lamp के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन हमारा सही होता है B, George Buller. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंद स्वराज के लेखक कौन थे? हिंद स्वराज के लेखक कौन थे? तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होता है डी, महात्मा गांधी। हिंद स्वराज महात्मा गांधी की रचना, इसकी रचना किस वर्ष में हुई थी? 1909 में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन से स्वतंत्रता सेनानी ने जेल की दीवारों पर महाकाव्य कमला लिखा था? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ऑप्शन सही होता है बी, वी डी सावरकर। और ये किस जेल में लिखे थे? अंडमान जेल में, जब ये कैदी के रूप में रह रहे थे। तो कमला नामक महाकाव्य की रचना किसकी है? बी डी सावरकर की। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ब्रिटिश से लड़ते हुए रानी लक्ष्मीबाई का देहांत कहाँ पर हुआ था? ब्रिटिश से लड़ते हुए रानी लक्ष्मीबाई का देहांत कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन हमारा सही होता है बी, ग्वालियर में। फ्रेंड्स, आप सभी लोग वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके लाइक से ही हमें एनर्जी मिलती है, हमें मोटिवेशन मिलता है और ये पता चलता है कि आपको वीडियो कितना पसंद आ रहा है और कितना आपके लिए रेलिवेंट है। लाइक के माध्यम से ही पता चलता है, ठीक है। तो लाइक करते रहिए और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ठीक। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही होता है ग्वालियर। महारानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ पे हुआ था? वाराणसी में। इनकी मृत्यु कहाँ पे हुई थी? ग्वालियर में। और ग्वालियर में ही महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से भारत के सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है यहाँ पे? ऑप्शन हमारा सही होता है ए, लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस को सिविल सेवा का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व भारत का सर्वप्रथम जूट मिल कहाँ स्थापित किया गया था? Most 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 important question. Option हमारा कौन सा सही होता है? बी, बंगाल में। जूट अथवा पटसन, जिसे हम कहते हैं गोल्डन फाइबर, गोल्डन फाइबर के भी नाम से जाना जाता है। स्वतंत्रता से पूर्व बंगाल में सर्वप्रथम जूट मिल की स्थापना की गई थी। Most important question. Next question की तरफ चलते हैं। 1905 में बंगाल के विभाजन का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? 1905 में बंगाल के विभाजन का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन हमारा सही होता है लॉर्ड कर्जन के द्वारा। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन के काल में कब किया गया था? 1905 में किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नई दिल्ली को देश की राजधानी कब बनाया गया? नई दिल्ली को देश की राजधानी कब बनाया गया था? ऑप्शन हमारा सही होता है सी, 1911 में, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, नई दिल्ली को देश की राजधानी कब बनाया गया था? 1911 में। किस उपलक्ष्य में? दिसंबर 1911 में। दिसंबर 1911 में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी के भारत आगमन पर उनके स्वागत हेतु दिल्ली में एक दरबार का आयोजन किया गया था। और दिल्ली दरबार में ही 12 दिसंबर 1911 को सम्राट ने बंगाल विभाजन को रद्द घोषित किया और साथ ही कलकत्ता की जगह दिल्ली को भारत की नई राजधानी बनाए जाने की घोषणा की, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जितने भी हमने बताया आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और खूब एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पे हमने जितने भी क्वेश्चन आपके पूरे थर्टी क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिलेंगे, थर्टी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी सिलेक्टेड हैं। ऑप्शन यहाँ पे हमारा कौन सा सही होता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो ऑप्शन हमारा सही होता है ए, व्योमेश चंद्र बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। इस तरीके से क्वेश्चन आए तब भी आप उत्तर दे सकते हैं। इसका, इनका short name W C Banerjee भी कभी-कभी ऑप्शन में आ जाता है। और इसके प्रथम महासचिव कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। ठीक है, और कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में देश भर से आए कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट है, भारत में महात्मा गांधी का पहला सफल सत्याग्रह कौन सा था? खेड़ा, बरदोली, चंपारण, नमक मार्च। कौन सा ऑप्शन हमारा सही होता है? ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होता है सी, चंपारण। और सत्याग्रह का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? सत्य को मानकर किसी वस्तु के लिए आग्रह करना अथवा सत्य और अहिंसा से उत्पन्न होने वाला बल। मेनली है ये क्वेश्चन पूछा गया सत्याग्रह का क्या मतलब होता है? सत्य को मानकर किसी वस्तु के लिए आग्रह करना। नेक्स्ट है, रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऑप्शन हमारा सही होता है सी, 1919 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। घास के मैदान कहलाते हैं। कनाडा के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान क्या कहलाते हैं? Prairie, pampas, steppe, downs. Most important question है, आप लोग नोट कर लीजिए, इसे मार्क कर लीजिए। यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाता है? ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है प्रेयरी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के घास स्थल को दिया गया भौगोलिक नाम है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया से आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ से खूब पूछा जाता है, ऑस्ट्रेलिया के घास स्थल को क्या कहते हैं? तो यही क्वेश्चन है जो खूब पूछा जाता है, downs, velds, savanna, prairie. Option यहाँ पे आपका सही हो जाता है डाउन्स। अगले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण अमेरिका के शीत, दक्षिण अमेरिका के शीत शीतोष्ण घास स्थलों को क्या कहते हैं? Savanna, pampas, prairie, waste. Option यहाँ पे हमारा कौन सा सही होगा? सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग मार्क करते रहिए, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कैटेगरी में है। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है, वेरी गुड, पंपास। दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थलों को क्या कहते हैं? पंपास कहते हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधी घास भूमियों को क्या कहा जाता है? बहुत ही बढ़िया और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Weald, Canterbury, Downs, Pampas. Option यहाँ पे आपका सही हो जाता है वेल्ड। अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल इस नाम से जाने जाते हैं। उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल किस नाम से जाने जाते हैं? पंपास, डाउन्स, स्टेपी, प्रेयरीज। यहाँ पे आपका विकल्प सही हो जाता है डी, प्रेयरी। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सवाना घास भूमियां पाई जाती हैं। कहाँ पे पाई जाती है सवाना की घास भूमियां? मध्य एशिया में, उत्तरी अमेरिका, उत्तरी मध्य अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, उत्तरी मध्य अफ्रीका में। ध्यान दीजिएगा, सवाना घास भूमियां खूब पूछा जाता है, मार्क कर लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जितने क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देखेंगे सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूरे हम लोग यहाँ पे 22 क्वेश्चन कवर करेंगे और 22 में से आपको स्कोर करना है कि आप कितना पाए हैं। आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। और ये 22 क्वेश्चन आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बस यही से क्वेश्चन आपका पूछ लिया जाएगा घास के मैदान से रिलेटेड। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पैडंग है, पैडंग क्या है? अमेजन की सहायक नदी है, ऑस्ट्रेलिया की एक झील है, स्थानांतरणशील कृषि पद्धति है या दक्षिण पूर्व एशियाई उष्णकटिबंधीय घास भूमि है। पैडंग ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, दक्षिण पूर्व एशियाई उष्णकटिबंधीय घास भूमि है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पटाना नामक उष्णकटिबंधीय घास के मैदान निम्न में से किस देश में पाए जाते हैं? विकल्प आप सभी के सामने, Brazil, Indonesia, Sri Lanka, Hungary. Most important question है। देखिए आपके क्वेश्चन से ही एक आपका उत्तर तैयार हो जाता है। पटाना कौन सा घास स्थल है, उष्णकटिबंधीय या शीतोष्ण? तो आपका यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा उष्णकटिबंधीय घास स्थल है पटाना। किस देश में पाया जाता है? विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाएगा सी, श्रीलंका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला इंपॉर्टेंट, वेनेजुएला स्थित उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। वेनेजुएला स्थित उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, llanos, campos, parkland, savanna. Option यहाँ पे आपका सही हो जाता है ये लानोज, वेनेजुएला ला लानोज, ऐसे आप याद कर सकते हैं इसे ट्रिक से। नेक्स्ट है, अमेजन नदी के दक्षिण में स्थित ब्राजील के मैदानी क्षेत्र में पाए जाने वाले उष्णकटिबंधीय घास भूमियों को किस नाम से जाना जाता है? Llanos, campos, parkland, savanna. Most important question है ये। तो यहां पर हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा?
ब्राज़ील, ब्राज़ील का संबंध। ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाता है बी कैंपोस। अगला इंपॉर्टेंट सवाल की तरफ आ जाते हैं। आज का सवाल आप सभी के लिए, ऑस्ट्रेलिया के घास स्थल को दिया गया भौगोलिक नाम क्या है? ऑस्ट्रेलिया के घास स्थल को क्या कहा जाता है? Downs, wells, savanna, prairie. Most important question है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर जरूर करते रहिए, ठीक है। हम आपके लिए अगर इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग बस लाइक और शेयर के माध्यम से हमारा उत्साहवर्धन जरूर करते रहा करिए, ठीक है। हमें भी एनर्जी की ज़रूरत होती है, मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, तो आप लोग अपना प्यार और विश्वास लाइक और शेयर से ज़रूर दिखाते रहिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you so much.